दोस्तों, स्वागत है आपका टेट मैथ विद कॉन्सेप्ट में। हम लोग अपनी सेकंड सेमेस्टर की मैथमेटिक की सीरीज, क्वेश्चन आंसर की सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं, जिसमें आपका नौवां या सॉरी सातवां या आठवां चैप्टर है रेखीय समीकरणों का, उसके क्वेश्चन आंसर को आगे बढ़ा रहे हैं। इसके पहले चार पार्ट को हमने कंप्लीट कर दिया है, ये हमारा पांचवा पार्ट है इस क्वेश्चन आंसर सीरीज का। सो प्लीज़ अगर आप लोग नहीं देखे हो तो उस वीडियोज़ को देख लो। एंड पिछले वीडियो में मैंने ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हो, इसको मैंने आपको एक कह सकते हो कि एक होमवर्क के तौर पे दिया था। तो अगर आप लोग लगाए हो तो अच्छी बात है, नहीं लगाए हो तो आप देख लो कैसे लगेगा, और अगर आप लोग लगाए हो आपसे लगा नहीं है तो आप देखो कि आपकी गलती कहाँ हुई है, ठीक है। तो जैसा कि दिया गया, किसी कक्षा में बालक और बालिकाओं का संख्याओं का अनुपात जो है वो सात रेशियो पाँच है। तो मैंने पिछले वीडियोज में भी समझाया था कि अगर ये सात रेशियो पाँच यानी रेशियो में अगर चीज़ें आपको दिख जाएं तो उनकी संख्या के को लिखने के लिए आप डायरेक्ट लिख सकते हो सात यक्स, और दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी पाँच यक्स। ध्यान रखना सात यक्स जो है वो बालकों की संख्या है और पाँच यक्स जो है वो बालिकाओं की संख्या है, ठीक है। अब होता क्या है कि कहा गया है कि यदि बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से आठ अधिक है, लिखा गया है कि जो बालकों की संख्या यानी ये जो सात यक्स है ये बालिकाओं की संख्या से कितनी अधिक है, आठ, मतलब ज़्यादा कौन है, ये वाला, तो ये ज़्यादा है, लेकिन अगर इसमें से हम आठ निकाल दें तो ये बालिकाओं की संख्या के बराबर हो जाएगी। ध्यान से समझना, ज़्यादा ये है तो अगर यही आठ जो अधिक है इसको हम बालकों में से निकाल दें, जैसे मान लो कि सत्तर बच्चे और पचास लड़कियां हैं, अब कहा जाए कि जो लड़के हैं वो बीस अधिक हैं, तो बीस अगर इसमें से माइनस कर दें तो ये पचास के बराबर हो जाएंगे ना, तो बात वही है, कितने अधिक हैं, आठ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सेवन एक्स माइनस एट करेंगे और ये किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा पाँच एक्स के बराबर हो जाएगा। तो इस चीज़ को हम इस तरह से कर लेंगे। अच्छा, उसके बाद क्या होगा कि इसके बाद की प्रोसेस आपको पता है कि यक्स वालों को हमें क्या करना पड़ेगा, एक तरफ करना पड़ेगा, यानी seven x minus eight is equals to five x जब हो जाएगा तो इस एट को इधर करोगे और इस पाँच एक्स को इधर करोगे, तो जब पाँच एक्स इधर करोगे तो आपका टू एक्स आएगा एंड is equals to eight आएगा, यक्स की वैल्यू चार आएगी, ठीक है। अब इसको आप लोग सॉल्व कीजिएगा, पिछले वीडियोस को जाके ज़रूर से देखो। और अगर और भी सब्जेक्ट्स हैं जैसे इंग्लिश हुआ, जैसे आपका प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास हुआ, वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा हुआ, उसके भी वीडियोज़ की playlist आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो आप लोग जाके वहाँ पे देखो और उसको वहाँ से आप अपने नोट्स तैयार कर सकते हो। आपके एग्जाम्स जो होंगे वो भी मैंडेटरी हैं, क्योंकि जैसे ही ये चीज़ें ख़त्म होंगी सारी चीज़ें फिर से आपकी स्टार्ट हो सकती हैं।
तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा, देखो जब पाँच एक्स इधर लाओगे तो ये घटा के कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा टू एक्स, ठीक है। और जब ये आठ इधर जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस आठ, because ये माइनस में है तो इसको जब इधर भेजोगे तो ये हो जाएगा प्लस आठ। तो यहाँ से यक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अब ये जो दो है ये गुणा कर रहा है तो यक्स क्या करेगा, भाग करेगा, यानी यक्स is equals to हो जाएगा एट डिवाइडेड बाई टू, मतलब कितना हो जाएगा चार। यक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो ये हो जाएगी चार। अब ये जो चार आएगा आपका आंसर में, इसको क्या करना है, तो आपसे पूछा क्या गया है, देखो तो पूछा गया है कि कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या बतानी है, यानी कुल कितने विद्यार्थी हैं। तो ये जो यक्स आया है इसको उठा के पहले सेवन यक्स में रखोगे तो आपको लड़के मिल जाएंगे, यानी अगर आप मान लें पूछ लेता कि बालकों की संख्या बताओ तो सात चौक को अट्ठाईस, बालकों की संख्या कितनी हो जाती, सात चौक को अट्ठाईस। अगर आपसे पूछता कि बालिकाओं की संख्या बताओ, देखो एक ही एक ही क्वेश्चन में कई तरह से चीज़ें पूछ सकता है, तो पाँच चौक को बीस हो जाता। और हमसे क्या पूछा है कि कुल कितने विद्यार्थी हैं, तो कुल कितने विद्यार्थी होंगे, तो बीस और अट्ठाईस कितने हो जाएंगे, तो अड़तालीस हो जाएंगे। ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो कितने विद्यार्थी हो जाएंगे टोटल, अड़तालीस हो जाएंगे। क्लियर। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कैसे लगेगा। तो बहुत अच्छा सा सवाल पूछा गया है, बाईचुंग के पिताजी उसके दादाजी से। अब देखो कितने कैरेक्टर हैं ये भी नोट डाउन करना होता है, तो देखते हैं कैसे लगेगा ये। तो हम इसको लिख लेते हैं, एक तरफ इसको बी मतलब हो गया बाईचुंग, एफ मतलब फादर एंड जी मतलब ग्रैंडफादर, ठीक है। अब क्या कहा है सवाल में, बिल्कुल ध्यान से समझना कि आपको इस तरह से जब तीन लोगों का रिलेशन मिले तो उसमें बहुत ध्यान से चीज़ों को हमें लगाना होता है। जैसा कि दिया गया है, बाईचुंग के जो पिताजी हैं उसके दादाजी से कितने वर्ष छोटे हैं, 26 वर्ष छोटे हैं। तो ये छोटे हैं किससे, इनसे छोटे हैं। क्लियर। तो कितने वर्ष छोटे हैं, तो 26। तो यहाँ पे आप 26 लिख लो कि ये 26 वर्ष छोटे हैं और किससे छोटे हैं, तो इनसे छोटे हैं। ये चीज़ याद रखना, मतलब इनकी वैल्यू अगर हमें पता हो तो उसमें से हम माइनस छब्बीस कर दें तो हमें किसकी वैल्यू पता चल जाएगी, फादर की। फिर क्या लिखा है, और उससे 29 वर्ष बड़े हैं, तो 29 वर्ष कौन बड़ा है, इसके पिताजी, किससे, बाईचुंग से। तो 29 वर्ष बड़े हैं, यानी यहाँ पे अगर 29 अगर हमें बाईचुंग की वैल्यू पता हो तो उसमें हम प्लस 29 करेंगे तो हमें किसकी वैल्यू पता चल जाएगी, तो हमें पता चल जाएगी किसकी वैल्यू, तो फादर की वैल्यू पता चल जाएगी, ठीक है। अब हमें बात आती है कि हम किसकी वैल्यू को लें, किसकी वैल्यू माने। तो देखो जिसके बारे में बात की जा रही होती है, ध्यान से समझना, जिसके बारे में बात की जा रही होती है उसी एक कैरेक्टर को आप मानते हो। जैसे देखो दोनों तरफ से बात किसकी की जा रही है, तो फाइनली जब हम दादाजी के तरफ से आ रहे हैं तब भी इसके पिताजी की ही बात की जा रही है, और जब बाईचुंग की तरफ से आ रहे हैं तब भी हम उनतीस वर्ष बड़े दिखा रहे हैं और किसकी बात की जा रही है, पिताजी की। जैसा फिर से मैं समझाता हूँ, बाईचुंग के पिताजी उसके दादाजी से छब्बीस वर्ष बड़े हैं, तो बात किसकी की गई, पिताजी की बात की गई।
और उससे उनतीस वर्ष बड़े हैं, तो इसमें भी कौन बड़ा आ रहा है, पिताजी बड़े आ रहे हैं। इसका मतलब यहाँ वैल्यू किसकी मानोगे, तो यहाँ वैल्यू आप मान लो पिताजी की, और ये कितनी है यक्स, तो मान लो पिताजी कितने के हैं, यक्स के हैं। अब अगर पिताजी यक्स के हैं तो दादाजी कितने के होंगे, तो ये होंगे x plus twenty six. Because of that समझना इस चीज को बहुत ध्यान से, क्योंकि दादाजी बड़े होंगे ना, कितने साल के बड़े होंगे, तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ लिखा गया है कि जो पिताजी हैं उसके वो 26 साल के दादाजी से छोटे हैं, इसका मतलब दादाजी 26 साल बड़े हैं, किससे, पिताजी से। तो पिताजी की वैल्यू यक्स है, तो ये यक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स। अच्छा, बाईचुंग छोटा होगा, इसका मतलब कितने साल का छोटा होगा, तो जितने साल उसके पापा बड़े होंगे तो उससे कितने साल के पापा बड़े हैं उसके, उनतीस वर्ष के, यानी बाईचुंग की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी यक्स माइनस ट्वेंटी नाइन। बस समझने का फेर है दोस्तों, आप खुद समझो कि अगर पिताजी की वैल्यू यक्स है तो जो बाईचुंग की वैल्यू होगी वो यक्स से कम होगी, इसलिए माइनस करके लिखा गया है। पिताजी की वैल्यू यक्स है तो जो ग्रैंडफादर की वैल्यू होगी वो ज़्यादा होगी, इसलिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, प्लस करके लिखा गया है। अब कहा गया है कि तीनों के आयु का योग कितना है, 135 है, तो हम इसको लिख सकते हैं, तो हम इसको लिख सकते हैं x minus twenty nine plus x plus x plus twenty six. Because of that कि हमें इन तीनों लोगों की आयु को क्या करना है, जोड़ देना है, तो हमने जोड़ दिया। अब देखो कि जब ब्रैकेट के पहले यक्स हो तो इसके अंदर कोई चेंज नहीं होता है, मतलब नॉर्मली हम इसको लिखेंगे x minus twenty nine x minus twenty nine plus x, फिर क्या लिखेंगे प्लस यक्स, फिर उसके बाद plus x plus twenty six, ठीक है। तो यहाँ पे तीन बार यक्स दिया गया है, जैसा कि यहाँ पे एक बार दिया गया है, एक बार यहाँ पे दिया गया है और एक बार यहाँ पे दिया गया है। तो ये यक्स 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 मिलके कितना हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री एक्स। अब ध्यान देना कि यहाँ पे आपको मिलेगा क्या कि एक बार माइनस उनतीस मिल रहा है, एक बार प्लस छब्बीस मिल रहा है। तो अगर इन दोनों को हम सॉल्व कर दें दोस्तों, तो चूंकि मैंने बताया था कि जब भी विपरीत चिन्ह होते हैं तो ये समझ लो कि चिन्ह जो आपको मिलेगा वो बड़ी संख्या के पास मिलेगा, तो बड़ी संख्या के पास क्या है, माइनस है, और संख्याएं घट जाती हैं। तो उनतीस में से छब्बीस घटा दोगे तो कितना मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा, और ये बराबर हो जाएगा किसके, तो ये हो जाएगा एक सौ पैंतीस के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो तीन माइनस के साथ है इसको इधर भेजोगे तो ये प्लस के साथ हो जाएगा एक सौ अड़तीस, और फिर तीन से भाग दोगे तो यक्स की वैल्यू आएगी। अब जो यक्स की वैल्यू आएगी वो पापा की उम्र होगी। अब उसी यक्स में से जब उनतीस घटा दोगे तो बाईचुंग की वे उम्र आ जाएगी, और उसी यक्स में जब छब्बीस जोड़ोगे तो ग्रैंडफादर की उम्र आ जाएगी। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को आगे लगाइएगा। यहाँ से आपको यक्स का मान पता करना है और यक्स का मान पहले यहाँ रखना है, फिर यहाँ रखना है, फिर यहाँ रखना है, सबकी उम्र पता चल जाएगी। क्लियर।
हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया गया है। तो सवाल लिखा गया है कि पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु, ध्यान से समझना, यानी आज से पंद्रह वर्ष की बाद की बात कर रहा है, किसकी आयु की? रवि की आयु की बात कर रहा है, कब? पंद्रह वर्ष बाद। तो अगर मान लो आज आपकी एज बीस साल है तो पंद्रह वर्ष बाद कितनी होगी? पैंतीस साल। इसी तरह से अगर हम आज रवि की आयु मान लें यक्स साल है, ध्यान से समझना, तो पंद्रह वर्ष बाद कितनी हो जाएगी? तो हो जाएगी यक्स प्लस पंद्रह। जैसे हमारी बीस है तो बीस में हमने पंद्रह जोड़ा तभी तो पैंतीस हुआ था, तो यक्स प्लस पंद्रह हो जाएगी पंद्रह वर्ष बाद। अगर ये कहता पंद्रह वर्ष पहले तो हम क्या करते? तो अगर मान लो आज आपकी एज बीस साल है तो पंद्रह वर्ष पहले कितनी थी? तो पाँच साल थी। क्यों? क्योंकि हमने पंद्रह घटा दिया। तो अगर पंद्रह वर्ष पहले कहता तो हम क्या कर देते? पंद्रह यहाँ पे क्या कर देते? घटा देते। क्लियर? तो हमें हो गया कि पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु, तो ठीक है, हमें पता चल गया कितनी है रवि की आयु, यक्स प्लस पंद्रह है। अब इसके बाद सवाल पढ़ते हैं, उसकी वर्तमान आयु से चार गुनी है। अब वर्तमान आयु कौन सी है? तो ये यक्स है, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो इसका मतलब चार गुनी है और पंद्रह वर्ष बाद जो आयु है तो इसका मतलब चार यक्स जो होगा वो यक्स प्लस पंद्रह के बराबर होगा। तो इस तरह से आप यक्स का मान निकालिएगा दोस्तों, यक्स को इधर करोगे तो तीन यक्स आएगा, यक्स बराबर कितना आ जाएगा? पाँच, ठीक है। तो इस तरह से आपके यक्स का मान आ जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, एक परिमेय संख्या को पाँच बटे दो से गुणा करके, तो परिमेय संख्या हम मान लेते हैं वो y है, ठीक है, बार बार यक्स नहीं मानते हैं। और इसमें हम कितने से गुणा कर देते हैं? तो पाँच बटे दो से आप जब गुणा करोगे तो ये हो जाएगा पाँच बटे दो इस तरह से, या फाइव वाई बाई टू लिख सकते हो या y into five by two लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। गुणा करके गुणा करके दो बटा तीन जोड़ने पर, यानी अब इसमें हम कितना कितना जोड़ देते हैं, दो बटा तीन जोड़ देते हैं, तो हमें क्या प्राप्त होता है, तो माइनस सात बटा बारह प्राप्त होता है दोस्तों। तो इस तरह का बहुत सारा क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियोज में लगाया है, अगर आप लोग नहीं देखे हो तो जाके देख के सीखो एंड इसको खुद से लगाओ, क्योंकि अगर मैं ही हमेशा लगाते रहूँगा खुद सोचो तो आप लोग कब लगाओगे, प्रॉब्लम हो जाएगी ना फिर आपके लिए। तो सीखना जरूरी है, जरूरी ये नहीं है कि आपको सारा क्वेश्चन हम ही बता दें। तो अब इस प्लस को जब इधर भेजोगे तो ये भी माइनस में आएगा। अब देखो ये दो जो है वो यहाँ पे क्या कर रहा है, भाग कर रहा है, तो गुणा करेगा, फिर फिर ये पाँच गुणा कर रहा है, भाग करेगा, तो इस तरह से हम y का मान निकालेंगे। तो इसको आप लोग लगाइएगा एंड इसको भी आप लोग लगाइएगा। हम लोग अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया गया है। तो दिया गया है लक्ष्मी एक बैंक में खजांची है। खजांची मतलब ये कह सकते हो कि कैशियर वाला काम है, ठीक है। तो लक्ष्मी क्या है, खजांची है यानी कैशियर है। उसके पास नकदी के रूप में सौ, पचास और दस रुपए वाले नोट हैं। तो देखो नोट कौन कौन से हैं, तो सौ रुपए के नोट हैं, फिर किसके हैं, पचास के नोट हैं और किसके हैं, दस के नोट हैं। क्लियर? तो हम देख लेते। फिर लिखा गया है उनकी संख्याओं में क्रमशः दो रेशियो तीन रेशियो पाँच का अनुपात है, मैंने बताया जैसे ही रेशियो दिखे आप उन्हें क्या कर दो, तुरंत बदल दो, तो ये कितने में हो जाएंगे, तो सौ की नोट हो जाएगी हमारी दो यक्स। मैंने बताया था जैसे ही रेशियो दिखे तुरंत आप बता दो कि दो यक्स नोट हो गई। फिर पचास वाली कितनी है, तो तीन यक्स नोट हो जाएंगी पचास की, और दस वाली कितनी हो जाएंगी, तो दस वाली हो जाएंगी पाँच यक्स। क्लियर, ये नोटों की संख्या है दोस्तों, और ऊपर आपको नोट लिखे गए हैं। अब जैसे मान लो कि अगर आपसे कहा जाए कि आपके पास सौ की दो नोट है तो टोटल रुपए कितने होंगे, तो सौ का पहले दो में गुणा कराएंगे तो दो सौ होगा। अगर हम कहते सौ की बीस नोट है तो बीस का गुणा कराते तो दो हज़ार हो जाता। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि अभी कितनी नोट है, दो यक्स, यानी अगर हम दो यक्स का सौ में गुणा करा दें तो हमें रुपए पता चल जाएंगे कि कितने रुपए इसके थ्रू हैं, प्लस पचास के कितने रुपए हैं और दस के कितने रुपए हैं। मतलब सबका अगर गुणा करा के हम सबको जोड़ दें तो हमें पता चल जाएगा कुल कितने रुपए हमारे पास हैं। इसका मतलब आपको पता चला कि हम इन दोनों का अब क्या करेंगे, गुणा कराएंगे, फिर सबको जोड़ते जाएंगे, क्योंकि आगे लिखा गया है और उनका कुल मूल्य कितना है, तो आप इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख चार लाख रुपए है। तो हम लोग देखते हैं अगर सौ का दो में गुणा कराओगे तो आपको मिल जाएगा दो सौ यक्स, पचास का तीन में गुणा कराओगे तो डेढ़ सौ यक्स, दस का पाँच में गुणा कराओगे तो पचास यक्स। तो उसको देखते हैं, तो ये हमारे पास हो जाएगा, अगर आप इन तीनों को जोड़ोगे दो सौ यक्स प्लस डेढ़ सौ यक्स प्लस पचास यक्स, तो ये हो जाएगा हमारे पास चार सौ यक्स। कितना हो जाएगा, चार सौ यक्स, और बराबर कितने के है, चार लाख के। तो यक्स की वैल्यू जब निकालोगे तो ये चार सौ इधर जाके भाग करेगा, इस चार लाख के इधर जाके, तो ये जो यक्स की वैल्यू आएगी इसको जब यहाँ रखोगे दो यक्स में तो आपको सौ के नोटों की संख्या पता चलेगी। ध्यान से समझना, सौ के नोटों की संख्या पता चलेगी क्योंकि पूछा गया है ना कितने कितने नोट हैं। तो जब यक्स की वैल्यू आएगी तो उसको निकाल के दो यक्स में रखोगे तो सौ के नोट पता चलेंगे, इसमें रखोगे तो पचास के नोटों की संख्या पता चलेगी और पाँच के नोटों की सॉरी दस के नोटों की संख्या पता चलेगी, क्योंकि जब पाँच पाँच यक्स में रखेंगे हम, ठीक है। तो इसको आप लोग सॉल्व कीजिएगा, चार यक्स चार सौ यक्स बराबर ये जो चार चार लाख दिया गया है इसको आप रख के सॉल्व कीजिएगा और यक्स की वैल्यू निकालिएगा। क्लियर। हम लोग नेक्स्ट बढ़ते हैं, तो दिया गया है मेरे पास तीन सौ रुपये मूल्य के एक, दो और पाँच रुपये वाले सिक्के हैं। ध्यान से फिर वही काम जैसा कि यहाँ पे सौ, पचास और दस दिया गया था। तो सिक्के कितने हैं, एक, दो और पाँच रुपये वाले सिक्के हैं। दो रुपये वाले सिक्कों की संख्या पाँच रुपये वाले सिक्कों की संख्या की तीन गुनी है और कुल सिक्कों की संख्या छः सौ साठ है। मेरे पास प्रत्येक प्रकार के कितने सिक्के हैं, तो इसको मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ करता हूँ, फिर आप लोग जरूर लगाइएगा इसको, ठीक है। तो जैसा कि हमने बताया कि ये हमारे पास सिक्के हैं एक रुपये के, फिर कितने के हैं, दो रुपए के सिक्के हैं, फिर कितने के हैं, पाँच रुपए के। अब सवाल कह रहा है कि जो दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या है वो पाँच रुपए वाले सिक्कों की संख्या की तीन गुनी है। तो दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या जो है वो पाँच के सिक्कों की संख्या की तीन गुनी है। तो अगर हम पाँच के सिक्कों की संख्या मान लें यक्स है, ठीक है, देखो बात में बार बार मैं बता रहा हूं कि बात किसकी की जा रही है। तो यहाँ पांच के सिक्कों की संख्या की लिखा है ना, तो मानेंगे हम जिसके आधार पे की दिया होगा या का दिया गया होगा उसको मानना शुरू करो आप। तो यक्स हो जाएगा।
तो इसके सिक्कों की संख्या कितनी हो जाएगी? तो थ्री एक्स हो जाएगी। ध्यान से समझना। अब उसके बाद क्या दिया गया है कि कुल सिक्के कितने हैं? तो कुल 160 सिक्के हैं और हमारे पास दो के कितने सिक्के हैं? तीन एक्स और पांच के कितने सिक्के हैं? यक्स। तो अगर हम मान लें कि एक के सिक्कों की संख्या y है तो आप बताओ कि हम इन तीनों को जोड़ देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? 160। तो उसको करते हैं, हम देखते हैं। तो हमारे पास हो जाएगा y plus four x is equals to one sixty. Because of that कि तीन एक्स और एक्स जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा? चार एक्स। अब अगर ये चार एक्स हम इधर भेज दें, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारे पास जितना भी टर्म होगा वो यक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो हम जब उसको उधर भेजेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 160 माइनस फोर एक्स, कितना हो जाएगा? 160 माइनस फोर एक्स। ध्यान से समझना इस चीज़ को, इसके बाद अभी सवाल बहुत ज़्यादा बाकी है, ठीक है। तो ये हो जाएगा 160 माइनस फोर एक्स। कितने रुपए वाले सिक्के होंगे ये? ये होंगे एक रुपए वाले सिक्के, ठीक है। अब क्या कहा है कि कुल मेरे पास कितने रुपए हैं? तो 300 रुपए हैं। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था या पिछले क्वेश्चन में ही अभी लगाया था कि जब इसका हम इसमें गुणा करा दें, इसका इसमें गुणा करा दें और इस पाँच का इसमें गुणा करा दें और फिर तीनों को जोड़ दें तो वो किसके बराबर हो जाएगा? 300 के। अब चूंकि y की जगह पे हमें क्या मिल गया है, तो 160 माइनस फोर एक्स मिल गया है, इसलिए हम जब एक का गुणा कराएंगे इसमें तो देखो एक का इसमें गुणा कराओगे तो इसमें कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। सो इसलिए हम इसको लिख सकते हैं 160 माइनस फोर एक्स डायरेक्ट लिख सकते हैं, क्लियर। और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि दो का हम तीन में गुणा कराएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, दो तीन छः एक्स, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं दो तीन छः एक्स। उसके बाद हम जब पाँच का यक्स में गुणा कराएंगे तो हमें मिल जाएगा पाँच एक्स। अब ये चीज़ बिल्कुल ध्यान से समझना आप लोग कि ये तीनों जुड़ के कितने बराबर होंगे, तो ये बराबर होंगे कितने के, 300 के बराबर होंगे। कितने के बराबर होंगे, तो ये पूरे के पूरे 300 के बराबर होंगे। अब क्या होगा कि ये देखो छः पाँच ग्यारह और ग्यारह में से चार घटाओगे तो कितना हो जाएगा सात, तो ये हो जाएगा हमारा 160 माइनस सात यक्स। फिर से बता देता हूँ आप लोगों को कि छः पाँच ग्यारह हो जाएगा और ग्यारह में से चार घटाएंगे तो हमें मिलेगा सात यक्स जो कि प्लस के साथ मिलेगा। अब ये 160 इधर भेजोगे तो 140 आएगा और 140 में फिर सात जब भाग करेगा तो यक्स का मान आपका आंसर आएगा 20। अब चूंकि हमसे पूछा है कि प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या बताइए, तो जब यक्स का मान 20 आ गया तो इसका मतलब हो जाएगा कि पाँच रुपए के जो सिक्के हैं उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, तो यक्स बराबर 20 मिला है तो पाँच रुपए के कितने सिक्के 20, अब 20 तिया ये कितना हो जाएगा 60। अब दूसरी बात है कि इसको हमने y माना है, लेकिन हमें y का मान किस में मिलेगा, तो 160 माइनस फोर एक्स, तो 20 चौको कितना होगा 80, और 160 में से 80 घटाओगे तो 80, यानी 5 के कितने सिक्के 20, दो के कितने सिक्के 60 और एक के कितने सिक्के 80, और तीनों को जोड़ेंगे तो 300 आना चाहिए। सो दोस्तों ये था हमारा आज का सेशन जो आपके सामने मैंने रखा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। हम लोग नेक्स्ट टाइम पे जब मिलेंगे तो मैं आपको क्वेश्चंस दिखाना चाहता हूँ।
कि क्या क्वेश्चन को लेके हम लोग मिलेंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके सामने आएंगे, इससे भी अच्छे अच्छे सवाल आएंगे, तो इनको लेके हम मिलेंगे नेक्स्ट अपने भाग में। तब तक के लिए आप लोग ये सारे क्वेश्चंस अगर आपको से हो पाए तो आप ट्राई करो खुद से। तब तक के लिए thank you, thank you so much दोस्तों।